गंटों तक इंस्टाग्राम से गायब रहने के बाद नोरा फतेही की इंस्टाग्राम पर वापसी कहा अकाउंट हैक करने की की गई थी कोशिश अक्ट्रस नोरा फतेही के अचानक इंस्टाग्राम से गायब हो जाने से इंटरनेट पर हल चल मच गई यह फैंस के लिए एक गहरा जटका था क्योंकि अकाउंट डिलीट करने से पहले अभिनेतरी लगातार अपने लाको फैंस के साथ दुबई में चल रही अपनी छुट्टियों की तस्वीरों और वीडियों को साजा कर रही थी परन्तु कल जब प्रशंसकों ने उनकी प्रफाइल खोलने का प्रयास किया तो अकाउंट अनविलेबल दिखाई देने लगा यह खबर जंगल में आग की तरफ फैल गई और उनके अचानक गायब होने से प्रशंसकों और शुप्चिंतकों के बीच कई तरह के कयास लगने लगे हाला कि अब उनके फैन्स के लिए राहत की बात है क्योंकि स्ट्रीट डांस रट 3D अभी नेतरी सोशल मीडिया से घंटों अनोपस्तित होने के बाद इंस्टाग्राम पर अब वापस लोट आई है नोरा फतेही ने इंस्टाग्राम पर एक आधिकारिक बयान साजा करते हुए खुलासा किया कि उनका अकाउंट जाहिर तोर पर हैक किया गया था उन्होंने खाते को पुनर जिवित करने में मदद करने के लिए इंस्टाग्राम की टीम को भी धन्यवाद दिया उन्होंने नोट में लिखा शमा करें दोस्तों मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर हैक करने का प्रयास किया गया था वो इस सुबह से मेरे अकाउंट में आने की कोशिश कर रहा था इतनी जल्दी इसे सुलजाने में मेरी मदद करने के लिए इंस्टाग्राम टीम को धन्यवाद फोटो और वीडियो शेरिंग अप्लिकेशन से उनके अनुपस्थिती की खबर निश्चित रूप से आजसुर्खियों में सबसे उपर है मालूम हों कि अदाकारा अपनी मनुरंजन जगत में उन स्क्रीन उपस्थिती से ज़ादा अपनी सोशल मीडिया के कारण जानी जाती है 29 वर्षियर कैनाडियन एक्ट्रेस अपने प्रोजेक्ट की शूटिंग के कुछ बिहाइंड दे सीन्स वीडियो को भी साजा करती रहती है अभी की बात करें तो अधाकारा हाली में गुरूरंधावा की नई म्यूजिक एल्बम डांस मेरी रानी में दिखाई दी थी जिसको दर्शको द्वारा खूब पसंद किया गया गौर तलब हो की नोरा फतेही के इंस्टाग्राम पर 37.6 मिलियन फॉलोवस है ऐसे में उनका अचानक से गायब हो जाना वा कई बड़ी बात है आपका इस पर क्या ख्याल है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं मनुरंजन की दुनिया की खबरों के लिए आप जुड़े रहें देशित निउस के साथ धन्यवाद